हाई अव्रीबून दिस इस टेक्नोट्रिक्स भी और मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि क्यों मेरा रेड्बी नोट 4 अलग है obviously मैंने hardware में कोई changes नहीं किये हैं सोचा था display का कुछ experiment ट्राइ करूँ पर वो possible नहीं हो पाया तो इस पूरे वीडियो में मैं बस software feature explain करने वाला हूँ कुछ इस particular room main built है जो इसे रेड्बी नोट 4 का सबसे अच्छा room बनाता है और कुछ additionally install किये हुए है जो इस पूरे phone को अलग बनाता है तो बस अब चैनल को subscribe कर लो वीडियो को like कर दो तो हम भी फिर सुरू करते है 2017 में हम fingerprint के alternative ढूंडने निकले Samsung iris scanner के साथ और Apple Face ID लेकर आया वैसे face unlock का concept android 4.0 ice cream में first time introduced हुआ था और अब 2018 में तो हर phone में ये होना compulsory कर दिया है चाहे वो उतना secure हो या ना हो does not matter पर face unlock वो as a feature के तोर पर गिनाते हैं तो ये Redmi Note 4 भी इस में पीछे क्यों रहे face unlock जो इस phone में है secure तो बिलकुल नहीं है पर use करने में बहुत ही मज़ेदार है यार परन तो उससे पहले अगर कोई मुझसे पूछे Redmi Note 4 के लिए सबसे best room तो definitely without any doubt वो remix OS version 6.0 media official based on android 8.1 होगा तो बात करते हैं face unlock तो face unlock को enable करने के लिए सबसे पहले आप settings में जाए security वहां trust agent पे click करें और smart lock पर google को enable कर दें उसके बाद आप security में एक नए option को पाएंगे उसका नाम smart lock tap on it अपना पिन एंटर करें और यहाँ पर trusted face इवन आप अपने voice location से भी unlock कर सकते हैं face unlock के लिए trusted face पे click करें आप यहाँ अपना face add कर लें यहाँ मैंने already अपना face add कर रखा है तो improve को option आ रहा है बस face unlock add हो गया है पर यह auto unlock नहीं है यहाँ आपको manually swipe up करना पड़ेगा इसके दो solution है या तो आप auto input app यूज़ करें और अगर आप remix voice यूज़ कर रहे हैं तो बस configuration में जाए फिर lock screen अब यहाँ पर security पर tap करें और बस face auto unlock को enable कर दें तो यह feature आपके Redmi Note 4 में भी आ जाएगा दूसरी सबसे अच्छी चीज़ है portrait shot portrait shot के लिए description में एक google drive का link होगा application का नाम gcam install करें इसकी एक ही requirement है android 8.1 minimum आपको android 8.1 चाईए आपको install करने के बाद simple से कुछ hardware use को permission देना है और यहाँ menu पर क्लिक करें portrait mode आपके सामने यह कुछ sample shot है जो मुझे बहुत ही अच्छे लगते हैं compare to the ordinary Redmi Note 4 ordinary से मेरा मतलब है या तो उसमें कोई MIUI है या आप normal कोई camera app यूज कर रहे हैं इस camera app की एक और अच्छी feature है कि आप 4K video shoot कर सकते हैं 1080p में आप 60 frame के साथ recording भी कर सकते हैं जो मेरे लिए बहुत ही मज़िदार feature है अब कुछ ऐसे feature की बात करते हैं जो remix OS में पहले से inbuilt है हैं तो बहुत चोटे पर बहुत ही ज़्यादा useful है सबसे पहले status bar slider for brightness adjustment simply status bar को slide करके brightness adjust करें इसे enable करने के लिए configuration में जाएं वहाँ पर status bar और अगर आप status bar पर ध्यान दें अभी तो आपको date, time और signal, battery percentage यह सब की customization यहां मिलेगी जो मैंने already customize की हुई है अब यहाँ status bar gesture पर क्लिक करें और यहाँ इसे enable कर दें brightness control को नीचे आपको double tap to sleep का option मिलेगा अगर आप उसे enable करते हैं तो double tap जब आप अपने status bar पर करेंगे तो यह आपको sleep mode में भेज देगा आपका phone lock हो जाएगा आपको कोई manually power button प्रेस करने की ज़रूत नहीं है phone को lock करने के लिए अगला है 360 rotation फरक यह नहीं पढ़ता कैसे phone पकड़ रखा है यह feature उस वक्त सबसे ज़्यादा काम आता है जब आप phone charge कर रहे हो और आपको phone use करना है portrait mode में बिल्कुल आपको जब 180 degree का rotation मिलता है तब यह feature सबसे ज़्यादा काम आता है इसे enable करने के लिए settings में जाए tap on display now click on advance यहाँ पर rotation settings पे click करें और सारे rotation mode को on कर दे और really यार इस room में इतने configuration है उन पे एक separate video तो बनती है comment में बताइए अगर आपको video देखनी है तो फिर सोचा जाएगा otherwise नहीं तो फिर आप आगे बात करते हैं phone के theme की theme के लिए इसमें मैंने sub statum install कर रखा है जिसमें मैं काफी themes ट्राइ करता रहता हूँ जब मुझे पूरी dark theme चाहिए होती है तो मैं swift black theme को enable करता हूँ इस लिए completely dark जो मुझे काफी पसंद है पर अभी इसमें flux white enable है जो काफी हद तक android P जैसा है जैसे कि आप notification icons देख सकते हैं even in settings देख सकते हैं साथ में rounded curve के लिए मैंने सबसे उपर वाली theme भी enable कर रखी है आपको इस अभी themes की link description में मिल जाएगी और अगर साथ में आपको ये clock widget या normal informative text widget अच्छा लग रहा है तो इसके लिए आप जूपर विजट इंस्टॉल कर सकते हैं link description में और इसमें आप कोई भी नया widget create करने के लिए बस widget section में जाएं सबसे पहले नीचे आपको जूपर विजट मिलेगा simply one cross one पे touch and hold करके रखें यहां इसे resize कर लें जितना size में आपको चाहिए इसके बाद इस पे click करें ना built-in में जाएं और यहां आपको बहुत ही अच्छे clocks widget या informative text और itself आप create कर सकते हैं कोई text और फिर scaling में जाकर उसका size adjust कर लें even आप यहां पर widget tap on action भी choose कर सकते हैं जैसे कि मैं यहां clock को choose करूँगा अब बस back button प्रेस करके आप desktop पे आजाए आपका widget तयार है और इस phone में ringtone भी मैंने काफी महने से डून रही है तो मैं उस बारे में बात कर लेता हूँ definitely वो आप लोगों को पसंद आएगी यहां मैं पहले सुना देता हूँ यहां भी दो ringtone है mood के हिसाब से change करता रहता हूँ पहली है यह और दूसरी है यह अगर अच्छी लगी हो तो link description में है और otherwise अगर आपके पास कोई अच्छी ringtone है तो definitely मुझे उनका link भेजे और कुल मिलाकर ऐसा है कि यार इस रोम को मैं कई महिनों से use कर रहा हूँ तो obviously तुम लोग समझ गया होगे कि कोई रोम में problem नहीं है like completely रोम stable है battery backup भी काफी अच्छा है performance में कोई problem नहीं है camera definitely better है MIUI रोम से और क्या चाहिए यार किसी को एक phone के रोम से और battery improve करने के लिए मैंने greenify additionally install कर रखा है तो बस दोस्तो ये थी video मेरा Redmi Note 4 अलग है उमीद है ये video आपको पसंद आई होगी अगर आई हो तो बस subscribe करें और share करें इस video को अपने Redmi Note 4 value friend के साथ तो मैं मिलता हूँ आप से अगली video में तब तक के लिए बाई बाई